Hello everyone, welcome to Integrated Edu System. Let's start.
सिजदा एवं पैबोश प्रथा किस शासक ने शुरू की थी? Option number A Ghiyasuddin Balban, option number B Firoz Shah Tughlaq, option number C Alauddin Khilji, option number D Qutubuddin Aibak, option number E उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। The right answer is option number A Ghiyasuddin Balban.
सल्तनत काल में सिजदा एवं पैबोश प्रथा का प्रचलन घियासुद्दीन बलबन, जो कि बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी ने किया था। सिजदा का अर्थ झुककर सुल्तान को नमस्कार करना एवं पैबोश का अर्थ सुल्तान के पैरों को चूमना है। इस प्रथा का प्रचलन बलबन ने अमीरों के घमंड को तोड़ने और दरबार में अनुशासन को बनाए रखने के लिए किया था। बलबन ने ईरानी त्यौहार नौरोज का प्रचलन भी प्रारंभ करवाया और 40 अमीरों के संगठन तुर्काने ए चहलगनी को खत्म किया। सिजदा और पैबोश प्रथा का अंत शाहजहां ने किया था। शाहजहां का शासन, शाहजहां के शासन के दौरान सोलह सौ छत्तीस सैंतीस ईस्वी में सिजदा प्रथा का अंत किया गया। क्वेश्चन नंबर टू, कोरियाई ओपन बैडमिंटन 2023 का फाइनल कौन जीता? A Satwik Sairaj Rankireddy, option number B Chirag Shetty, option number C Chirag Shetty और Satwik Sairaj Rankireddy, option number D Fajar Alfian और Muhammad Rian Ardianto, option number E उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। The right answer is option number C Chirag Shetty और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने फजर अल्फियान और मोहम्मद रियान आर्दियांतो को सत्रह इक्कीस, इक्कीस तेरह, इक्कीस चौदह से हराकर कोरियाई ओपन जीता। क्वेश्चन नंबर थ्री, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में किसने की थी? Option number A Rai Bahadur Dayaram Sahni, option number B doctor G F Delph sorry Dales, option number C sir John Marshall, option number D Rakhal Das Banerjee, option number E उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। The right answer is option number D Rakhal Das Banerjee. Mohenjodaro की खोज 1922 में राखल दास बनर्जी ने की थी। राखल दास बनर्जी का जन्म मुर्शिदाबाद में 12 अप्रैल 1885 को हुआ था। मोहनजोदड़ो की ज़्यादातर खुदाई साल उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में डॉक्टर जी एफ डेल्स ने की। सन 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देशन में राय बहादुर दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम हड़प्पा स्थल का उत्खनन कराया। यह स्थल पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित मॉन्टगोमरी जिले की रावी नदी के बाएं तट पर अवस्थित है।
क्वेश्चन नंबर फोर, सबसे कम नगरीकृत राज्य कौन सा है? A Bihar, B Meghalaya, C Odisha, D Himachal Pradesh, E उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। The right answer is option number D Himachal Pradesh. Himachal Pradesh 2011 के जनगणना के अनुसार भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश में सबसे कम नगरीकरण का प्रतिशत 10% दर्ज किया गया। पहले पांच राज्य हिमाचल प्रदेश 10 परसेंट, बिहार ग्यारह पॉइंट तीन परसेंट, असम चौदह पॉइंट एक परसेंट, ओडिशा सोलह पॉइंट सात परसेंट, मेघालय बीस पॉइंट एक परसेंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भांड पाथर लोक नृत्य किससे संबंधित है? A Himachal Pradesh, B Meghalaya, C Jammu Kashmir, D Assam, E उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। The right answer is option number C Jammu Kashmir. Bhand Pather या भांड पाथर केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का लोक कला है। भांड पाथर में भांड का अर्थ खड़ा होना तथा पाथर का अर्थ नाटक होता है। भांड बारह प्रकार के भांड पाथर के बारे में बताते हैं। भांड पाथेर सदियों से कश्मीर के लोगों का मनोरंजन करती आ रही है। जब प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का चलन नहीं था तो उस समय कश्मीरी समाज में सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक संदेश प्रसारित करने का अपना अनोखा तरीका था। धन्यवाद।